विधानसभा चुनाव के पहले शिवराज सरकार कर्मचारियों को साधने में जुट गई है। चार प्रतिशत महंगाई भत्ता बढ़ाने की घोषणा, रोजगार सहायकों के पंचायत सचिव बनने का अवसर देने के बाद अब संविदा कर्मियों की लंबित मांगों को लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मंगलवार को घोषणा कर सकते हैं। इसमें संविदा कर्मचारी को 90 प्रतिशत से 100 प्रतिशत वेतन देने और सीधी भर्ती के पदों में कोटा 20 से बढ़ा करके 50 प्रतिशत करना प्रमुख है। प्रदेश में ढाई लाख संविदा कर्मचारी हैं। संविदा कर्मचारियों की मंगलवार को Bhopal के लाल परेड मैदान पर महापंचायत बुलाई गई है, जिसमें मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। रविवार को ही सामान्य वर्ग आयोग के अध्यक्ष शिव चौबे और कर्मचारी कल्याण समिति के अध्यक्ष रमेश चंद्रा शर्मा साथ संविदा कर्मचारी महासंघ के प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री से मुलाकात की। इसके पहले सामान्य प्रशासन और वित्त विभाग के अधिकारियों की बैठक हो चुकी है। सूत्रों का कहना है कि संविदा कर्मचारियों की सेवा निरंतर रखने के लिए उनसे प्रतिवर्ष स्व मूल्यांकन प्रतिवेतन लिया जाता है। इसके आधार पर ही निर्धारित होता है कि सेवा निरंतर रखनी है या नहीं। इनसे जिस पद का काम लिया जाता है उनका 90 प्रतिशत वेतन ही दिया जाता है, जबकि कर्मचारियों का कहना है कि समान पद समान वेतन की व्यवस्था लागू होनी चाहिए। अनुभव के आधार पर रिक्त पदों पर नियमित किया जाना चाहिए। स्वास्थ्य सुविधा के लिए अन्य कर्मचारियों की भांति पाँच लाख रुपए तक स्वास्थ्य बीमा की सुविधा मिले, अनुकंपा नियुक्ति और ग्रेचुटी होना चाहिए। मध्य प्रदेश संविदा कर्मचारी अधिकारी महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष रमेश राठौर का कहना है कि मुख्यमंत्री का दृष्टिकोण सकारात्मक है, इसलिए पूरी उम्मीद है कि संविदा कर्मियों की लंबित मांगे पूरी होंगी।